आज मैं शेयर कर रही हूँ shimla mirch पोटैटो tikki, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। बहुत ही आसानी से आप बना के तैयार कर सकते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप घर में shimla mirch पोटैटो tikki बहुत ही आसानी से बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सात से आठ उबले हुए आलू ले ली हूँ और इसको ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो मैसर से इसे अच्छी तरह से मैश कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सारे आलूओं को ग्रेट कर ली हूँ और इधर गैस पे रखी हूँ पैन और इसमें डाली हूँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो किसी भी वेजिटेबल्स ऑयल में इस रेसिपी को बना सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद मैं इसमें डाली हूँ एक चम्मच जीरा और जीरा को अच्छी तरह से भुन जाने दूँगी, चटक जाने दूँगी। तो यहाँ पे जीरा भुन चुका है तो अब मैं इसके साथ इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी के तकरीबन मूंगफली के दाने और इसके साथ इसको भून लूँगी। तो यहाँ पे जो मूंगफली के दाने हैं वो भी चटक रहे हैं और तकरीबन भुन चुके हैं। आप चाहें तो मूंगफली के दानों को भून के अलग रख सकते हैं, वैसे हमने एक साथ इसको बनाया है। और इसमें डाली हूँ चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसी के साथ मैं इसमें डाली हूँ एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ किचन किंग मसाला और एक चम्मच उसी चम्मच से छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ अमचूर का पाउडर और एक छोटी चम्मच डाली हूँ ब्लैक पेपर का पाउडर। और इन सभी मसालों को इसके साथ थोड़ी देर भून लूँगी। तो हमने यहाँ पे भून लिया है और अब जो आलू को ग्रेट करके रखी थी उसको इसमें मिक्स कर दूँगी और अच्छी तरह से इसको चलाते हुए थोड़ी देर तक दो से तीन मिनट तक इसको भून लूँगी। हमने यहाँ पे गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखा है और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ इसमें स्वाद के अनुसार नमक। आपको नमक जितना खाना पसंद हो आप उस हिसाब से नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आलू का मसाला है वो तैयार हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ होममेड मसाले दो चम्मच, जिसमें कि हमने जीरा, काली मिर्च, लाल मिर्च और धनिया को रोस्ट कर लिया था और इसका फाइन सा पाउडर बना लिया था। इससे जो आपका पोटैटो का जो मसाला है वो बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो इस मसाले को आप चाहें तो घर पे तैयार कर सकते हैं, इसकी वीडियो मैं अलग से शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पे जो हमारा आलू का मसाला है वो बन के तैयार हो गया है। तो एक थाली में इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी और ठंडा होने दूँगी। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब मैं इसको shimla mirch के अंदर फिल करूँगी।
तो जब तक उधर आलू का जो हमने मसाले तैयार की है ठंडा हो रहा है, तब तक ये जो shimla mirch है इसको मैं कट कर लूँगी। तो ऐसे ही इसको रिंग वाइज इसको कट कर लेना है, रिंग की तरह पतले पतले स्लाइस में इसको कट कर लेना है। बीच से कट नहीं लगाना है, ऐसे गोल गोल शेप में इसको काट लेना है और इसके बीच का जो है एक्स्ट्रा उसको कट करके निकाल देना है। और इसके अंदर हमें जो आलू का जो मसाला बना के रखी हूँ उसकी टिक्की बना के इसके अंदर हमको भरनी है, इसलिए इसको निकालना है। ऐसे ही रिंग की तरह इसको काट लेना है। तो हमने यहाँ पे सारे कट कर लिए हैं और इसके अंदर का जो भी एक्स्ट्रा वाला पार्ट था उसको हमने निकाल लिया है। तो अब चलती हूँ shimla mirch पोटैटो टिक्की बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे जो हमने पोटैटो का मसाला तैयार करके रखा था वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो ऐसे ही हाथों से मसलते हुए और ऐसे दबाते हुए इसकी टिक्कियाँ तैयार कर लूँगी। तो इस तरह से दबाते हुए गोल गोल टिक्कियाँ तैयार कर लेनी है और इस रिंग के अंदर इसको अच्छी तरह से फिल कर देना है। अच्छी तरह से चारों तरफ से सेट कर देना है ताकि जब आप इस टिक्की को सेकेंगे तो जो आलू का मसाला है वो बाहर नहीं निकलेगा। और इस रेसिपी को आप चाहें तो किसी भी खाने के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और हमने यहाँ पे एक shimla mirch पोटैटो टिक्की बना के तैयार कर लिया है और इसी प्रोसेस में मैं सभी टिक्कियों को बना के तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे हमारी पोटैटो shimla mirch tikki बन के तैयार हो गई है। तो अब चलती हूँ इसको सेकने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैं तवा रखी हूँ गैस पे और गैस पे तवा रखने के बाद इसको अच्छी तरह से हमने प्री हीट कर लिया है और अब मैं इसके ऊपर ऑयल से अच्छी तरह से ब्रश से ग्रीस कर रही हूँ और हमने यहाँ ग्रीस कर दिया है। और इसके ऊपर एक एक टिक्कियों को ऐसे ही बिछाते जाऊँगी और दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लूँगी। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है क्योंकि shimla mirch में थोड़ा सा क्रंचपन होना चाहिए, तभी जब आप इस टिक्की को खाएंगे तो ये स्वादिष्ट लगेगी। बहुत जला गला देने पे जो आपकी टिक्की है, जो shimla mirch है, वो थोड़ी सॉफ्ट और पिलपिली हो जाती है, इसलिए उसका जो टेस्ट है वो चेंज हो जाता है। तो ऐसे ही चिमटे के सहारे से मैं इसको अलटते पलटते हुए दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से सेक लूँगी ताकि इसके अंदर जो क्रंचीपन है वो आ जाएगा और टिक्की हमारी बनके तैयार हो जाएगी।
हमने यहाँ पे गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो पे रखा है। जब भी आप टिक्कियों को सेकें तो गैस के फ्लेम को लो कर दें, नहीं तो टिक्कियाँ बहुत जल्दी जलने लगेंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। जो वेजिटेबल्स है, जो shimla mirch है, वो अच्छी तरह से पक नहीं पाएगा। ऊपर से हमने यहाँ पे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लगा दिया है ताकि जो टिक्कियाँ हैं वो चिपकेंगी नहीं और अच्छे से सिक जाएंगी। तो मैं ऐसे ही अलटते पलटते टिक्कियों को सेक ले रही हूँ। और ये टिक्कियाँ आप चाहें तो चाय के साथ भी खा सकते हैं। और यहाँ पे हमारी टिक्कियाँ सिक के तैयार हो गई हैं। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है, अब बहुत ही क्रंची और डिलीशियस बन के तैयार हुई हैं। तो इसी प्रोसेस में बाकी की टिक्कियों को भी सेक लूँगी। तो I hope कि आप सभी को shimla mirch पोटैटो की रेसिपी अच्छी लगेगी और आप सभी भी ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर जो आप सभी को पोटैटो shimla mirch की टिक्की रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगा। और अगर जो आप सभी हमें फेसबुक पे देखना चाहते हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं।